इस ठंड में हम आपके लिए लेके आए एकदम नए नाश्ते की रेसिपी। तो फिर चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हमने एक बाउल लिया है जिसमें हम डाल देंगे आधा कप के लगभग पानी और यहाँ पे हमने 2 मीडियम साइज़ के कच्चे आलू को अच्छे से छील के धोने के बाद कद्दूकस करके रखा था। तो हमने यहाँ पे 2 आलू लिए हैं। अब इसी के साथ हम यहाँ पे डाल रहे हैं 1 कप चावल का आटा। अगर आप चाहें तो इस नाश्ते को चावल के आटे के बदले में सूजी से भी बना सकते हैं। अब इसी के साथ हम यहाँ पे डाल रहे हैं 1 कप गेहूं का आटा। अब इसमें हम डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटा हुआ टमाटर, 2 से 3 हरी मिर्च तीखे के लिए और थोड़ा सा हम यहाँ पे डाल देंगे हरा धनिया। अगर आप इस नाश्ते को चटपटा बनाना चाहते हैं तो इसमें आधा नींबू का रस या तो फिर आमचूर पाउडर डाल सकते हैं, जिससे नाश्ता और भी चटपटा और मज़ेदार बन के तैयार होगा। अब इनको हम अच्छे से मिला लेंगे थोड़ा सा नमक डालने के बाद। तो यहाँ पे हम स्वाद के अनुसार नमक डालें। तो पहले हम ऐसे ही मिला लेंगे, फिर हम पानी डालते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये अच्छे से मिल गए हैं। तो अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक बेटर जैसा बना के तैयार करेंगे। सारा पानी हम एक बार में नहीं डालेंगे, बस थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए आप घोल बनाएं, नहीं तो फिर घोल आपका ज़्यादा गीला हो जाएगा। तो यहाँ पे और थोड़ा सा हम पानी डाल दिए हैं। तो यहाँ पे टोटल मिला के हम 1 कप पानी का यूज़ किए हैं। अगर आप चाहें तो इस नाश्ते को कच्चे चावल से भी बना सकते हैं, जिनको आधा घंटा के लिए फुलाने के बाद मिक्सी जार में पीस के इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो या फिर आप चाहे तो इसे सूखे चावल पाउडर से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे और थोड़ा सा हमने पानी डाल दिया है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना रहे। अगर आपके पास और भी कुछ सब्जी है, जैसे गाजर हो गए, शिमला मिर्च हो गए, हरे मटर, तो डाल सकते हो, नहीं तो फिर इसके बिना भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे और थोड़ा सा इसमें पानी डलेगा और एक बार हम अच्छे से इनको फेंट लेंगे। ये हमारा बेटर बनके तैयार है। इससे ज़्यादा हमें गीला और नहीं करना है। तो यहाँ पे गैस पर हमने पहले से कढ़ाई में तेल गरम करके रखा था। अब हम एक एक नाश्ता को बनाते जाएंगे। तो यहाँ पे एक बार में आपका तेल में जितना नाश्ता आ जाए एक बार में आप बना सकते हैं। यहाँ पे हम एक बार में 3 से 4 ही नाश्ता बनाएंगे ताकि इसे पलटने में आसानी हो। और गैस का फ्लेम हम मीडियम रख के अच्छे से फ्राई करेंगे। दोनों तरफ से उलट पुलट करते हुए फ्राई करने, तभी एक क्रिस्पी बनेंगे। ये जो नाश्ता है सिर्फ 10 मिनट में आप बना के तैयार कर सकते हैं। जब भी आपको रोटी सब्जी बनाने का मन ना हो, कुछ भी नया चटपटा खाने का मन हो, तो इस नाश्ते को ज़रूर बनाइए। घर में पड़ी चीज़ों से आप इस नाश्ते को फटाफट से बना के तैयार कर सकते हैं। तो धीरे धीरे करके हमें नाश्ते को पलट देना है और दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेना है।
तो ये एक तरफ से अच्छे से सेक गया है। ये देखने से ही लग रहा है कितने क्रिस्पी बन के तैयार हुआ, कितना मज़ेदार नाश्ता है ये। तो ये आराम से एकदम पलट दीजिए ताकि ये टूटे नहीं। तो हमारा नाश्ता जो है दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो गए। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और इसी तरह से हमें सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेना है, जितने भी नाश्ते आपको बनाना है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, सभी को बहुत पसंद आता है ये नाश्ता। और ख़ास करके इस ठंड में ये नाश्ता बहुत ही सभी को पसंद आने वाला है। तो इसे हम एक सर्विंग प्लेट में सर्व कर लेते हैं। देखने से ये नाश्ता जो कितना कुरकुरा, कितने मज़ेदार लग रहा है। इसे बनाने में ना तो कोई झंझट और ना ही कोई मेहनत है। जितना कम टाइम में ये बन के तैयार होता है उतना ही ज़्यादा ये टेस्टी भी बनता है। तो इस नाश्ते को आप कभी भी बना के खा सकते हैं, सुबह हो या शाम, या तो फिर बच्चों का टिफ़िन, जब भी आपको रोटी सब्जी बनाने का मन ना हो तो फटाफट से इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते हैं बहुत ही कम सामान में। तो इस नाश्ते को एक बार आप ज़रूर बनाइए और वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आने पर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर अगर पहली बार है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे अब हम तोड़ के दिखा देते हैं ये नाश्ता जो कितना मज़ेदार बन के तैयार हुआ है। ये अंदर से बहुत नरम और मुलायम और बाहर से बहुत ही खास्ता बन के तैयार होने वाला नाश्ता है। ये इसे सभी बहुत पसंद करेंगे क्योंकि झटपट बनने वाला नाश्ता है, वो घर में पड़ी चीज़ों से बन के तैयार होता है। तो चलिए इस नाश्ते को हम तोड़ के दिखा देते हैं ये कितने अच्छे बन के तैयार हुआ है। इसे आप चटनी, सॉस या तो फिर चाय कभी भी किसी भी के साथ खा सकते हैं। बहुत ही नया नाश्ता है। तो देखिए कितने अच्छे से एकदम बन गया है नाश्ता हमारा। तो अगर और भी आप इस तरह की नई नई रेसिपी पाना चाहते हैं तो बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तब तक के लिए धन्यवाद।